Hello students, welcome to TCS Academy. I am Lavkush Verma. आप लोग TCS ACADEMY पर लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा कराई जाने वाली जो भी परीक्षाएं हैं, जैसे यूपीपीएससी, आरओ, एआरओ या लोअर पीसीएस, कुछ ऐसे अभ्यर्थी हैं या ज़्यादातर अभ्यर्थी साइंस से नहीं होते हैं, उनको जनरल साइंस अच्छे से समझ में नहीं आती है। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं लवकुश वर्मा आपके सामने जनरल साइंस को बहुत अच्छे तरीके से लेकर आया हूं। कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो कि आपको आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत अच्छा सहयोग देंगे। तो मैं आज आपके सामने देश की महामारी जो लगभग पूरी दुनिया में फैल चुकी है उसके बारे में जानकारी दूंगा और बहुत अच्छे तरीके से समझाऊंगा। ज़्यादातर स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो साइंस नहीं पढ़ते हैं, उनको साइंस समझने में काफ़ी कठिनाइयाँ आती हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं लवकुश वर्मा आपके सामने चीज़ों को सरलता से आपको समझाऊंगा। तो मैं आज स्टार्ट करता हूं जो कि हमारे देश की महामारी है Corona Virus, COVID 19, corona virus के बारे में। सबसे पहले मैं बता दूं कि ये जो कोविड नाइन्टीन है या Corona Virus है, इसका फुल फॉर्म क्या है। तो जो कोविड नाइन्टीन है इसका फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, कोविड नाइन्टीन इसका फुल फॉर्म क्या है। तो सी ओ फॉर होता है कोरोना, वी आई फॉर होता है वायरस एंड डी फॉर होता है disease, corona virus disease and 19 for होता है टू zero one nine, दो हज़ार उन्नीस। ये है कोविड नाइन्टीन का फुल फॉर्म। देन इसके बाद बता दूं कि जो कोविड नाइन्टीन है ये पूरी दुनिया में फैला हुआ है, मतलब पैंडेमिक है। तो कुछ टर्म मैं बता दूं, पैंडेमिक क्या होता है, एपिडेमिक क्या होता है, ऐसे वर्ड क्या होते हैं, पैंडेमिक क्या होता है और एपिडेमिक क्या होता है। पैंडेमिक का मतलब वो कि ऐसी डिसीज जो किसी एक एरिया में हो और अनकंट्रोल हो, ऐसी डिसीज जो किसी एरिया में हो और अनकंट्रोल हो, उसको क्या बोलेंगे? पैंडेमिक। वो क्या कहलाएगी? पैंडेमिक। एपिडेमिक क्या कहलाएगी? एपिडेमिक क्या होता है? ऐसी डिसीज जो पूरी दुनिया में हो, जैसे पैंडेमिक में था कि वो एक ही एरिया में हो और अनकंट्रोल्ड हो, वहीं पे हो जाए, वहीं पे वहीं के जो पर्सन हो वो प्रभावित हों। बट जो एपिडेमिक वर्ड है ये ऐसी डिसीज जो कि पूरी ऑल वर्ल्ड में हो, पूरी दुनिया में हो। जैसे मैं छोटा सा एग्जांपल ले लूं कि Corona Virus, जो Corona Virus है, अगर ये सिर्फ जहां से स्टार्ट हुआ, सिर्फ चाइना से स्टार्ट हुआ था, तो चाइना क्या था, चाइना के अंदर ही अनकंट्रोल था, तो चाइना के लिए जो Corona Virus था वो पेंडेमिक था। बट आज Corona Virus पूरे वर्ल्ड में है, पूरी दुनिया में है, तो ये कैसा हो गया है? एपिडेमिक हो गया है। कैसा हो गया है? एपिडेमिक हो गया है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि Corona Virus, कोविड का फुल फॉर्म क्या है? Corona virus disease 2019। उसके बाद एपिडेमिक क्या होता है एंड पेंडेमिक क्या होता है, ये समझ में आ गया आपको। अब मैं कुछ Corona Virus के बारे में जानकारी दे दूं कि क्या होता है Corona Virus. ठीक है, जो नोवेल Corona Virus है, ठीक है, ये सबसे पहले चीन के वुहान शहर में, कहाँ? चीन के वुहान शहर में, वुहान, चीन के वुहान शहर में सबसे पहले चीन के वुहान शहर में देखा गया था। चीन के वुहान शहर में देखा गया था।
किस सन में? दिसंबर 2009 में। दिसंबर 2009 में चीन के वुहान शहर में Corona Virus खोजा गया था। हालांकि इससे पहले इसके बारे में जानकारी दी जा चुकी है। सबसे पहले 2003 में, 2002 में रिकॉग्नाइज किया गया था चाइना में ही, ठीक है, उसके बारे में मैं बताऊंगा। लेकिन रिसेंट की कंडीशन मैं बता दूं कि अभी अभी जब नया आया है Corona Virus तो इसमें चीन में, चीन के वुहान शहर में मिला था सबसे पहले इसका केस, और किस सन में? सन 2009 में, ठीक है, सन 2009 में। और ये फैलता कहाँ, किससे किससे है, ट्रांसमिट किससे किससे होता है, तो मैं बता दूं ये एनिमल से, एनिमल से ह्यूमन बीइंग में फैलता है। किससे? एनिमल से ह्यूमन बीइंग में फैलता है, ठीक है भाई। होते क्या, चीन के लोग, चीन के जो लोग होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट एनिमल का सूप पीते हैं, तो उसी के जरिए क्या हुआ, ये ह्यूमन बीइंग में आ गया, ठीक है। उसके बाद Corona Virus के सिम्टम क्या हैं, सिम्टम क्या है कुछ चीज़ें बताऊंगा। उसके बाद Corona Virus से रिलेटेड क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं उनको डिस्कस करूंगा। सिम्टम जैसे cough, fever, tiredness, shortness of breathing, cough आएगा या फीवर हो जाएगा, टायर्डनेस थक जाएंगे या सांस लेने में दिक्कत होगी, ये सब Corona Virus के सिम्टम हैं। उसके बाद स्प्रेड कैसे होता है, स्प्रेड कैसे होता है, ड्रॉपलेट के थ्रू स्प्रेड होता है। मतलब जिसको Corona Virus है अगर उसने छींक दिया तो क्या हुआ, ड्रॉपलेट्स बाहर आएंगी और जो सामने वाला पर्सन है वो क्या करेगा, उन ड्रॉपलेट्स को इनहेल करेगा और उसको भी कोविड हो जाएगा या Corona Virus हो जाएगा। फिर या फिर ऐसी जगह मान लो हमने ये टच किया, यहाँ पे Corona Virus इन्फेक्टेड पर्सन ने भी पहले से टच किया था और वो यहाँ पे था, हमने भी टच कर लिया, तो हम क्या हो जाएंगे, कोरोना पॉजिटिव, क्योंकि ट्रांसमिशन ड्रॉपलेट्स के थ्रू भी होता है, बाई टच के थ्रू होता है, क्योंकि ये जो छोटे छोटे पोर होते हैं इनसे भी Corona Virus ट्रांसमिट हो जाता है। अगला, इसका प्रिवेंशन कैसे करेंगे? प्रिवेंशन, सबसे पहला प्रिवेंशन का जो तरीका है वो है सोशल डिस्टेंसिंग। क्या? सोशल डिस्टेंसिंग, ठीक है। दूसरा, washing hands, washing hands with soap या यूजिंग हैंड सैनिटाइजर। सॉप से हाथ को वॉश कर लें या हैंड सैनिटाइजर से वॉश को, हाथ को वॉश कर लें, ठीक है। ऐसी सरफेस को अवॉइड करना है या ऐसी, ऐसी सरफेस, क्लीनिंग सरफेस मतलब कोई भी सरफेस हो उसको क्लीन करके तभी बैठना है। ये सब क्या है? प्रिवेंशन है, कैसे प्रिवेंट होता है। दूसरी बात, हाथ को बार-बार छूना नहीं है और मास्क को लगा के चलना है, ठीक है। ये सब Corona Virus से बचने के नियम हैं कि कैसे हम लोग Corona Virus से बच सकते हैं, ठीक। तो आते हैं, सबसे पहले कुछ इसके बारे में जान लेते हैं कि जो Corona Virus होता है ये होता कैसा है। स्फेरिकल होता है और प्लियोमॉर्फिक होता है। कुछ चीजें बता दूं शॉर्ट में जल्दी से। ये कैसा होता है? स्फेरिकल या प्लियोमॉर्फिक होता है। कैसा होता है? स्फेरिकल या प्लियोमॉर्फिक होता है। स्फेरिकल या प्लियोमॉर्फिक होता है, ठीक है, स्फेरिकल या प्लियोमॉर्फिक होता है। और ये 100 नैनोमीटर का होता है। कैसे? 100 नैनोमीटर डायमीटर का होता है, 100 नैनोमीटर इन डायमीटर का होता है, 100 नैनोमीटर डायमीटर का होता है। अगली बात मैं बता दूं कि जो ये होता है आरएनए वायरस है। जो Corona Virus है वो कैसा वायरस है? आरएनए वायरस है। तो ये लार्जेस्ट पॉजिटिव स्ट्रैंड आरएनए का बना होता है। किसका? किसका? Largest positive, largest positive strand RNA virus है। Largest positive strand RNA virus है। कैसा? आरएनए वायरस है। याद रखना ये आरएनए वायरस है, डीएनए वायरस नहीं है, ठीक है। उसके बाद फिर जो इसकी सरफेस होती है उस पे जो प्रोजेक्शन होती है, ठीक है, वो प्रोजेक्शन का नाम है स्पाइक्स। क्या? स्पाइक्स। और वो काहे की होती हैं? वो ग्लाइकोप्रोटीन्स की बनी होती हैं। काहे की? ग्लाइकोप्रोटीन्स की। सरफेस पे लार्ज प्रोजेक्शन होते हैं, <coughs> सरफेस पे लार्ज प्रोजेक्शन होते हैं, सरफेस पे लार्ज प्रोजेक्शन होते हैं। वो जो लार्ज प्रोजेक्शन होते हैं जो या प्रोजेक्टिंग स्पाइक्स होते हैं, लार्ज प्रोजेक्टिंग स्पाइक होते हैं। अभी स्ट्रक्चर बनाएंगे तो पूरा समझाएंगे कि वो स्पाइक किसके बने होते हैं, उनका काम क्या होता है, किसके कारण, large gly due to due to Glycoprotein, glycoprotein, due to glycoprotein. जो लार्ज सरफेस, लार्ज प्रोजेक्ट सरफेस पे लार्ज जो प्रोजेक्शन होंगे स्पाइक उनको बोलेंगे, किसके कारण होंगे? ग्लाइकोप्रोटीन के कारण होंगे, ठीक है। और इसका जो नाम दिया गया है, इसका जो नाम दिया गया है, जो कोरोना का नाम दिया गया है वो लिया गया है क्राउन से। क्राउन का मतलब ताज, कोरोना मतलब क्राउन, क्राउन से इसका नाम क्राउन से लिया गया है, क्राउन से इसका नाम कोरोना रखा गया, क्योंकि इसका शेप कैसा होता है? क्राउन शेप होता है इसका शेप। ये मैं बना दूं, यहाँ पे इसका शेप बना दूं तो ये ऐसा स्फेरिकल है, स्फेरिकल है। ये देखो छोटे छोटे स्पाइक लगी होती हैं, छोटी छोटी स्पाइक लगी होती है, किसके कारण? ग्लाइकोप्रोटीन। कौन सी प्रोटीन? ग्लाइकोप्रोटीन। ये देखो ये कैसा वायरस है? आरएनए वायरस है। ये कैसा वायरस है? आरएनए वायरस है। इसका जो जेनेटिक मटेरियल होगा वो क्या होगा? आरएनए होगा। इसका जेनेटिक मटेरियल क्या होगा? आरएनए होगा। ये आरएनए, ठीक। ये स्ट्रक्चर हमने बता बना दिया Corona Virus का, ठीक है। उसके बाद इसके जो स्पाइक होते हैं इसमें प्रोटीन्स पाई जाती हैं। कौन कौन सी प्रोटीन? ठीक, एस प्रोटीन पाई जाती है, ठीक है, और एच ई प्रोटीन पाई जाती है, एम प्रोटीन पाई जाती है। तीन तरह की प्रोटीन पाई जाती है। कौन कौन सी? S protein, H E protein and M protein. कौन कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? तीन तरह की स्पाइक, स्पाइक में तीन तरह की प्रोटीन पाई जाती है। कौन कौन सी प्रोटीन पाई जाएंगी? एस प्रोटीन पाई जाएगी, एस प्रोटीन, दूसरा एच ई प्रोटीन और तीसरा एम प्रोटीन। <coughs> तीन तरह की प्रोटीन पाई जाएंगी स्पाइक में, तीन तरह, S protein, H E protein और एम प्रोटीन, ठीक है। एम प्रोटीन का मतलब membrane protein, H E protein का मतलब हीमाग्लूटिन ईस्टरेज, एच ई का मतलब haemagglutinin esterase protein, M protein का मतलब membrane protein and S protein का मतलब होता है स्पाइक प्रोटीन, ठीक है। एस एन एस प्रोटीन का मतलब होता है स्पाइक प्रोटीन, ठीक है। तीन तरह की प्रोटीन पाई जाएंगी इस Corona Virus में। उसके बाद क्या होगा, ये सबसे ट्रैकियल रिंग जो होती है, ठीक है, वहां पे सबसे ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। जो ट्रैकियल रिंग होगी वहां पे बहुत जल्दी ग्रो कर जाते हैं, ठीक है। कुछ स्ट्रेन, कुछ ह्यूमन स्ट्रेन देखे गए हैं कि जो एम्ब्रियोनिक फाइब्रोब्लास्ट होती है वहां भी मिले हैं। तो मैंने कुछ Corona Virus के बारे में बता दिया, ठीक, कि कैसे ये स्फेरिकल या प्लियोमार्फिक शेप के होते हैं, हंड्रेड नैनोमीटर डायमीटर के होते हैं, Large positive strand RNA virus है। उसके बाद सरफेस लार्ज प्रोजेक्टिंग, इस सरफेस पे लार्ज, ये देखो इसकी सरफेस है, इसके ऊपर कैसे लार्ज प्रोजेक्टिंग स्पाइक पाए जाते हैं, किसके कारण? वो ग्लाइकोप्रोटीन की। दूसरी बात, इसको क्राउन, क्राउन के नाम से इसका नाम कोरोना रखा गया है। इसके ऊपर जो स्पाइक होती हैं वहां पे S protein, H E protein और एम प्रोटीन पाई जाती है। तीन तरह की प्रोटीन पाई जाती है। कौन कौन सी? यहाँ पे प्रोटीन लिख दूं, कौन कौन सी प्रोटीन पाई जाएगी। एस प्रोटीन, एस का मतलब स्पाइक हो गया, एच ई का मतलब haemagglutinin esterase protein and M protein का मतलब मेम्ब्रेन प्रोटीन। तीन तरह की प्रोटीन पाई जाती है। ये कुछ जानकारी थी Corona Virus के ऊपर, कुछ जानकारी जनरल जानकारी थी Corona Virus के ऊपर। क्यों पेंडेमिक इसको कहा गया, एपिडेमिक क्यों कहा गया, कोविड का फुल फॉर्म क्या था। अब आते हैं कुछ क्वेश्चन को लेकर के जो कि आपके एग्जाम के एग्जाम के पर्पस से या एग्जाम के रिलेशन से इंपॉर्टेंट हैं। तो आते हैं, देखते हैं कौन से कौन कौन से क्वेश्चन हैं। सबसे पहले जो Corona Virus है कहाँ देखा गया था, कहाँ केस सबसे पहले मिला था, तो वो चीन के वुहान शहर में सबसे पहला कोरोना केस देखा गया था। सबसे पहला कोरोना केस कहाँ देखा गया था? चीन के वुहान शहर में। ठीक, तो सबसे पहले मैं बता दूं कुछ क्वेश्चन हैं। सबसे पहले डब्ल्यू एच ओ ने नोवल Corona Virus को कोविड नाइन्टीन नाम कब दिया? जो डब्ल्यू एच ओ ने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन थे, उन्होंने Corona Virus को, ठीक है, कोविड नाइन्टीन नाम कब दिया? ठीक है, तो बता दूं ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, नोवल Corona Virus को कोविड नाइन्टीन का नाम कब दिया गया? कब दिया गया कोविड नाइन्टीन को? कोविड नाइन्टीन, ठीक है, सॉरी कोविड नाइन्टीन बोल रहे थे, नोवेल Corona Virus को कोविड नाइन्टीन लिख दो question, novel corona virus, novel corona virus को कोविड नाइन्टीन नाम कब दिया गया? कोविड नाइन्टीन नाम कब दिया गया? ठीक है, नोवेल Corona Virus को कोविड नाइन्टीन नाम कब दिया गया? तो इसका आंसर, ये क्वेश्चन था, इसका आंसर जो है वो है इलेवन डब्ल्यू एच ओ ने, आगे क्वेश्चन लिखना था डब्ल्यू एच ओ ने, डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने Corona Virus को कोविड नाइन्टीन नाम कब दिया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा 11 फरवरी 2020, 11 फेब 2020। इसका आंसर है 11 Feb 2020, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है आपका, first case of COVID nineteen seen in outside in India. सबसे पहले पहला केस कोविड नाइन्टीन का इंडिया के बाहर कहां देखा गया? फर्स्ट केस, दूसरा क्वेश्चन पे आते हैं, question number two, first case, question number two पे आते हैं, first case of COVID nineteen, first case of COVID nineteen seen in outside in China, sorry India नहीं, इंडिया वाला भी बताऊंगा। First case of COVID nineteen seen in outside of China, first case of COVID nineteen seen in outside of China, पहला केस चाइना के बाहर कोविड नाइन्टीन का कब देखा गया, या आउटसाइड इन चाइना, या कहां देखा गया? पहला केस कहां देखा गया था कोविड नाइन्टीन का चाइना के बाहर? तो आंसर इसका है, आंसर थाईलैंड में देखा गया था। कहां देखा गया था? थाईलैंड में, थाईलैंड में देखा गया था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, question number third, corona virus जो है इसका इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है? तो जो Corona Virus इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है टू टू फोर्टीन डेज, दो से चौदह दिन। Incubation period, incubation period of corona virus is कितना है? टू टू फोर्टीन डेज, दो से चौदह दिन, two to fourteen days, two to fourteen days. उसके बाद आते हैं, सबसे पहला डब्ल्यू एच ओ ने Noble Corona Virus को कोविड नाइन्टीन नाम कब दिया? ग्यारह फरवरी दो हज़ार बीस को। दूसरा, first case of COVID nineteen seen in outside of India, sorry outside of China, China के बाहर सबसे पहला केस कहाँ देखा गया था कोविड नाइन्टीन का? तो थाईलैंड में देखा गया था। Incubation period of corona virus कितना होता है? दो से चौदह दिन होता है। उसके बाद मैं बता दूं Corona Virus के लिए जो टेस्ट होते हैं वो कौन-कौन से टेस्ट होते हैं? Corona Virus के लिए जो टेस्ट होते हैं, सबसे पहला टेस्ट होता है एंटीबॉडी टेस्ट और दूसरा टेस्ट होता है आरटीपीसीआर टेस्ट। कौन सा? पहला टेस्ट होता है एंटीबॉडी टेस्ट और दूसरा आरटीपीसीआर टेस्ट होता है। जो आरटीपीसीआर टेस्ट होता है वो रिसेंट कोरोना पॉजिटिव है पर्सन या नहीं उसके रिसेंट जानकारी देता है आरटीपीसीआर, और उसका फुल फॉर्म होता है reverse transcription polymerase chain reaction. और जो एंटीबॉडी टेस्ट होता है, ठीक है, वो रिसेंट की नहीं जानकारी देता है, वो अगर कोरोना पॉजिटिव होगा तो उसकी जांच, अ, रिपोर्ट काफ़ी समय लग जाता है आने में, उसके बाद फिर पता चलता है कि वो कोविड पॉजिटिव है। तो आते हैं कुछ टेस्ट फॉर कोविड नाइन्टीन, कौन कौन से टेस्ट थे? Test for, test for COVID nineteen, COVID nineteen कौन कौन से टेस्ट थे? पहला टेस्ट जो था उसको बोलते थे antibody test, antibody test. And दूसरा जो टेस्ट है वो आरटीपीसीआर टेस्ट। आरटीपीसीआर का फुल फॉर्म है reverse transcription polymerase chain reaction, लिख देता हूं reverse transcriptase poly, reverse transcriptase polymerase chain reaction, reverse transcriptase polymerase chain reaction. और पहला टेस्ट एंटीबॉडी टेस्ट होता है, ठीक है। दो तरह के टेस्ट होते हैं, ठीक, कौन कौन सा टेस्ट? आरटीपीसीआर, ठीक है, और दूसरा एंटीबॉडी टेस्ट। आरटीपीसीआर में क्या होते हैं? नेजोफेरेंजियल स्वैब लेते हैं, ठीक है, और इसमें करंट इंफॉर्मेशन का पता लगाया जाता है। इसमें नेजोफेरेंजियल स्वैब लेते हैं, मतलब स्टिक लेते हैं, उसको नोज के अंदर डालते हैं, उसके अंदर से स्वैब निकालते हैं और उससे डिटेक्शन करते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि भारत में Corona Virus से सबसे पहली मृत्यु किस राज्य में हुई? भारत में Corona Virus से सबसे पहली मृत्यु किस राज्य में हुई? तो इंडिया, ठीक है, in India first corona virus death occur in which state, ठीक है, तो in India, in India, in India first corona virus death, first corona virus death, corona virus death occurred in which state, occur in which state, in which state। कहा गया है कि इंडिया में सबसे पहले Corona Virus से होने वाली डेथ वो किस स्टेट में हुई थी? तो इसका आंसर मैं बता दूं, ये क्वेश्चन था, इसका आंसर है, ये आपके एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चन है जो Corona Virus के ऊपर है। तो इसका आंसर है कर्नाटका। सबसे पहली जो डेथ हुई थी वो कहाँ हुई थी? कर्नाटका में, कर्नाटक में।
कहाँ हुई थी? कर्नाटका में। सबसे पहले होने वाली जो डेथ थी वो कहाँ हुई थी? कर्नाटका में, मतलब कर्नाटक में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि जो कोरोना जो Corona Virus है, ठीक है, जो Noble Corona Virus है, ठीक, उसके सिम्टम क्या हैं? Noble Corona Virus के सिम्टम क्या हैं तो मैं बता चुका हूं, कफ, ठीक, fever, tiredness and shortness of breathing. Question ऐसे भी पूछा गया है कि Corona Virus के लक्षण क्या हैं, ऑप्शन में दिया था, ठीक, तो अपने हिसाब से आप लगा लेना क्योंकि मैं बता चुका हूं। अगला अगला क्वेश्चन है कि Corona Virus की पहचान सबसे पहले किस दशक में हुई? सबसे पहले जो Corona Virus की पहचान वो किस दशक में हुई थी, मतलब corona virus were first identified in which decade? Corona virus. अगले क्वेश्चन पे आते हैं, question number two, corona virus, corona virus was, corona virus were first identified in which, first identified in which, in which corona virus were first identified in which decade, in which decade, किस दशक में सबसे पहले Corona Virus आइडेंटिफाई किया गया था? तो इसका आंसर है 1965 में, 1965 में, 1965 में सबसे पहले Corona Virus को आइडेंटिफाई कर लिया गया था। सबसे पहले Corona Virus को आइडेंटिफाई कर लिया गया था। साथ ही साथ Corona Virus का अगले क्वेश्चन पे आते हैं। साथ ही साथ कोरोना कहा गया क्वेश्चन अगला क्या है, Corona Virus का प्रकोप चीन के किस प्रांत में हुआ था? चीन में तो हुआ था, वो प्रांत बताया गया चीन के किस प्रांत में हुआ था। तो कोरोना आउटब्रेक वाज ओरिजिनेटेड। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, corona outbreak was originated, corona outbreak was originated in which province of, in which province of. Question है Corona Virus का प्रकोप चीन के किस प्रांत में हुआ? Corona Virus का प्रकोप चीन के किस प्रांत में हुआ? ठीक है, तो corona outbreak was originate in which province of, तो प्रोविनेंस ऑफ चीन, ठीक, या चाइना। तो आंसर इसका है आंसर इसका है, ये आंसर इसका है, आंसर इसका है ह्यूब में सबसे पहले शुरुआत हुई थी। किस प्रांत में? ह्यूब में। किस प्रांत में? ह्यूब में। आपके सामने क्वेश्चन है, सबसे पहला question, in India first corona virus death occur in which state? सबसे पहले इंडिया में किस स्टेट में कोरोना से होने वाली डेथ किस स्टेट में थी? तो कर्नाटका में सबसे पहले डेथ हुई थी Corona Virus से। दूसरा, corona virus were first identified in which decade? किस दशक में Corona Virus आइडेंटिफाइड किया गया था? 1965 में आइडेंटिफाई किया गया। दूसरा, corona outbreak was generated in which province of China? चीन के किस प्रांत में सबसे पहले Corona Virus देखा गया तो उसका प्रकोप हुआ था, तो वो कौन सा था? ह्यूब, सॉरी ह्यूबे। ठीक है, अगला आते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि ये सार्स है। सार्स का मतलब समझ रहे हैं, सार्स वायरस सबसे पहले स्प्रेड कब हुआ था और इसका फुल फॉर्म क्या है? तो सार्स का फुल फॉर्म है S A R S, SARS. SARS का फुल फॉर्म है severe acute respiratory syndrome, serious acute respiratory syndrome. SARS का फुल फॉर्म है सीरियस एक्यूट रिस्पायरेटरी सिंड्रोम। लिख देता हूं सार्स, एस ए आर एस, इसका फुल फॉर्म है सीवियर, सीवियर एक्यूट, क्या फुल फॉर्म है इसका? Severe, severe acute respiratory syndrome, serious acute severe sorry severe acute respiratory syndrome. अब यहीं पे एक क्वेश्चन है, सबसे पहले जो सार्स वायरस है वो स्प्रेड कहाँ हुआ था, किस कंट्री में हुआ था? 2002 में। क्वेश्चन है तुम्हारा, यहीं पे इस पे क्वेश्चन है तुम्हारा, कह रहा है SARS virus was spread in, SARS virus was spread in, spread in 2002, 2002 in which country, in which country? सबसे पहले जो सार्स वायरस है स्प्रेड 2002 में किस कंट्री में हुआ था? तो इसका आंसर है, ठीक, SARS virus was spread in 2002 in which country? जो सार्स वायरस है सीवियर एक्यूट रिस्पिरेटरी सिंड्रोम, ये सबसे पहले 2002 में किस कंट्री में देखा गया था? तो वो है कौन सी? आंसर उसका है सऊदी अरेबिया या सऊदी अरब, ठीक है, सऊदी अरब में। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। कहा गया है कि corona virus are zoonotic. Corona virus कैसा है? जोनोस्टिक है। तो जोनोस्टिक मीन्स क्या होता है? जोनोस्टिक का मतलब क्या होता है? जोनोस्टिक का मतलब क्या होता है? जोनोस्टिक मीन्स, इसका मतलब क्या होता है? जोनोस्टिक का मतलब होता है कि ये ट्रांसमिट होता है एनिमल, और ये ट्रांसमिट होता है किसके किसके बीच? जोनोस्टिक का मतलब ये ट्रांसमिट होता है एक एनिमल से दूसरे एनिमल के बीच में, इसलिए इसको क्या बोलेंगे? जोनोस्टिक बोलेंगे। क्या बोलेंगे? जोनोस्टिक बोलेंगे। दूसरा, सार्स वायरस 2002 में किस देश में फैला था? अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है सार्स वायरस 2002 में, 2002 में किस देश में फैला था? 2002 में किस देश में फैला था? किस देश में फैला था? तो इसका आंसर है, कौन सा देश है जहां पे 2002 में फैला था? चाइना में। कहां? चाइना में। सार्स का फुल फॉर्म है severe acute respiratory syndrome. SARS virus was spread in 2002 in which country? तो वो है सऊदी अरेबिया। जोनोस्टिक का मतलब होता है एक एनिमल से दूसरे एनिमल में फैलने वाले जो होते हैं, जैसे अभी जो मतलब जो Corona Virus है ये जोनोस्टिक है, जोनोस्टिक स्प्रेडेशन इसका है। क्यों? क्योंकि ये अभी जितने भी जैसे चमगादड़ थी, बैट्स थी, उनका सूप पीते थे चाइना वाले, तो क्या होता उनको Corona Virus हुआ था, क्योंकि ये वहाँ से जो एनिमल थे, मतलब जैसे बैट्स थी उनमें था, तो उससे उनके द्वारा किसमें हो गया? ह्यूमन में, तो उस, उसको बोलेंगे जोनोस्टिक टर्म नाम देंगे। सार्स वायरस 2002 में किस देश में फैला था? तो चाइना में फैला था। ठीक है, ये मतलब आप समझ गए, समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन है कि Corona Virus एक तरह का आम वायरस है जो कि कहाँ संक्रमण करता है, जो कि संक्रमण का कारण बनता है। तो जो Corona Virus मैं आपको बता दूं, सबसे पहले ये कहाँ स्टार्ट करता है? नाक में, ठीक, साइनस में, और फिर गले में जाता है। ये हो गए Corona Virus के सिम्टम। एक क्वेश्चन और आपके सामने यहां बनता है कि जो महामारी रोग अधिनियम था, जो महामारी रोग अधिनियम का कौन सा खंड राज्य सरकार केंद्र शासित प्रदेशों को विशेष उपाय करने अथवा किसी भी प्रकोप को रोकने के लिए नियम बनाने का अधिकार देता है? फिर से क्वेश्चन पढ़ता हूं, महामारी रोग अधिनियम का कौन सा खंड राज्य सरकार केंद्र शासित प्रदेशों को विशेष उपाय करने का अथवा किसी भी प्रकोप को रोकने के लिए नियम बनाने का अधिकार देता है? तो वो है सेक्शन नंबर 2। याद रखना, सेक्शन नंबर 2 में ही ये सब बताया गया है। सेक्शन नंबर 2 में भी, सेक्शन नंबर 2 में ही ये सब बताया गया है। तो जितने भी Corona Virus से रिलेटेड क्वेश्चन हैं हम आपको सामने बता चुके हैं। लास्ट में आती कुछ बात वैक्सीन पे कि वैक्सीन का क्या मामला। तो वैक्सीन जो सीरम इंस्टीट्यूट है, इंडियन, जो इंडिया में सीरम इंस्टीट्यूट है, वहां उनके साथ मिल करके सीरम इंस्टीट्यूट की ऑक्सफोर्ड और एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जिने जेनिका, ऑक्सफोर्ड एंड एस्ट्राजेनेका, ये यूनिवर्सिटी मिल कर करके वैक्सीन का निर्माण कर रही हैं। ठीक है, और जो वैक्सीन जो नाम आई है सीरम इंस्टीट्यूट से वो, वो कोविड शील्ड वैक्सीन का नाम से आई है। किस, किस नाम से? कोविड शील्ड वैक्सीन के नाम से आई है। ठीक, कंपनी कौन सी बना रही है? फाइबर कंपनी भी, भी दावा कर रही है कि वैक्सीन का प्रयोग चल रहा है। देखते हैं आगे कब तक वैक्सीन आती है और Corona Virus से मुक्ति मिलती है। तो आज हमने जितने भी क्वेश्चन Corona Virus पे करवाए ये आपके एग्जाम के पर्पज से इंपॉर्टेंट हैं। ठीक, जैसे हमने बताया सबसे पहले भारत में Corona Virus से मृत्यु किस राज्य में हुई थी? तो कर्नाटका में हुई थी। ठीक, इसी तरह अगर टाइप ऑफ Corona Virus पूछा जाए, Corona Virus के टाइप कितने होते हैं, ये भी एक क्वेश्चन है, बोर्ड पे लिख नहीं रहा हूं। अगर टाइप पूछा जाए क्वेश्चन कि Corona Virus के कितने टाइप होते हैं, तो आप बताओगे 7 तरह के Corona Virus पाए जाते हैं। 7 तरह के Corona Virus पाए जाते हैं। ठीक है, कितने तरह के? सेवन, सेवन टाइप के Corona Virus पाए जाते हैं। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन में बताया कि डब्ल्यू एच ओ ने Noble Corona Virus को कोविड 19 नाम कब दिया? तो 11 फरवरी 2020 को। तीसरा क्वेश्चन बताया कि सबसे पहले कोविड 19 चाइना के बाहर कहां देखा गया? तो किस देश में देखा गया? तो थाईलैंड में देखा गया। हमने Corona Virus का इंक्यूबेशन पीरियड बता दिया, 2 से 14 दिन होता है। फिर उसके बाद टेस्ट कोविड 19 के लिए बता दिया, 2 तरह के टेस्ट होते हैं, एंटीबॉडी टेस्ट और आरटीपीसीआर टेस्ट होता है। जो आरटीपीसीआर टेस्ट होता है उसका फुल फॉर्म हमने बता दिया, reverse transcript, reverse transcriptase polymerase chain reaction होता है। ठीक है, ये नेसोफेरेंजियल स्वैब लेते हैं इसमें, और ये क्या करता है, करंट इंफॉर्मेशन बताता है। दूसरा एंटीबॉडी टेस्ट होता है। फिर उसके बाद हमने अगला क्वेश्चन जो बताया वो हमने कहा कि Corona Virus का प्रकोप चीन के किस प्रांत में हुआ था, तो Corona Virus का प्रकोप चीन के ह्यूबे प्रांत से शुरुआत हुई थी। फिर अगला क्वेश्चन हमने बताया कि सार्स वायरस 2002 में किस देश में फैला था, तो जो सार्स वायरस था, सीवियर एक्यूट रिस्पिरेटरी सिंड्रोम जो था, तो वो सबसे पहले कहाँ फैला था, वो फैला था चीन में। 2002 में सबसे पहले चीन में आया था। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमने बताया कि जो महामारी रोग अधिनियम का कौन सा खंड राज्य सरकार या केंद्र शासित प्रदेशों को विशेष उपाय करने का अथवा किसी भी प्रकोप को रोकने के लिए नियम बनाने का अधिकार देता है, तो वो किस सेक्शन के अंतर्गत आता है, तो वो सेक्शन नंबर 2 के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन हमने बताया कि जो सार्स वायरस है वो 2002 में जो स्प्रेड हुआ था वो किस कंट्री में शुरुआत हुई थी, तो कौन सी कंट्री थी, सऊदी अरेबिया, मतलब सऊदी अरब में। अगला क्वेश्चन हमने बताया कि जो Corona Virus है, ठीक है, वो कॉमन टाइप का एक वायरस है, लेकिन उसका इन्फेक्शन का काज क्या है, कहाँ पे सबसे पहले इन्फेक्ट करता है, तो सबसे पहले इन्फेक्ट करता है नोज में, फिर साइनस में, फिर अपर पार्ट ऑफ नेक में, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमने बताया कि Corona Virus की पहचान सबसे पहले किस दशक में हुई थी, तो Corona Virus की पहचान सबसे पहले 1965 में हुई थी। जोनोस्टिक का मतलब बता दिया, ठीक है। तो Corona Virus से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम के पर्पज से इंपॉर्टेंट हैं, आप इनको ध्यान से पढ़िए और दिमाग में बैठाइए। आपके एग्जाम के पर्पज से जो होने वाली आपकी परीक्षाएं हैं उनके पर्पज से इंपॉर्टेंट हैं। Thank you.